लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला की पहल पर वन भारत साड़ी वॉकथॉन का आयोजन किया गया। इस आयोजन में करीब दस हजार महिलाएँ और युवतियाँ साड़ी पहनकर वॉकथॉन में शामिल हुईं। वहीं वन भारत साड़ी वॉकथॉन एक और जहाँ साड़ी के सांस्कृतिक महत्व और समृद्ध विरासत को प्रदर्शित करता नजर आया, तो वहीं ये आयोजन महिला बुनकरों द्वारा अथक परिश्रम और समर्पण से तैयार की जाने वाली हथकरघा साड़ियों के उपयोग को भी बढ़ावा देगा। वहीं केंद्रीय वस्तु एवं रेल राज्य मंत्री दर्शना जरदोश ने वॉकथॉन का शुभारंभ किया और उन्होंने भी साड़ी पहनकर महिलाओं के साथ कदम से कदम मिलाए। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम में हजारों महिलाएँ जुटी। किसी ने राम राज्य की परिकल्पना को साकार किया तो किसी ने तलवार लेकर नारी शक्ति का परिचय दिया, तो किसी महिला ने गोटा हाथ में ले रखा था तो किसी ने त्रिशूल। वहीं महिलाओं का एक से बढ़कर एक निराला अंदाज कोटा में लघु भारत को प्रदर्शित कर गया। इस कार्यक्रम में रंग बिरंगी साड़ी पहने महिलाएँ कई सेल्फी लेती हुई नजर आ रही थीं, तो कहीं डांस करती हुई, कहीं तलवारबाजी हो रही थी, तो कहीं केसरिया साफे में भी महिलाएँ अलग ही अंदाज में दिखाई दे रही थीं। वहीं देश के मिजोरम, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, केरल सहित कई प्रदेशों की संस्कृति साड़ी के माध्यम से यहाँ नजर आई।